Hello friends, welcome to Ruchifoodworld. दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ baigankabharta फ्राई करके। इसके लिए सबसे पहले मैंने बैगन को रोस्ट करके और उसका छिलका छील के अंदर का गूदा निकाल लिया है। और ये है हमारे पास थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची, थोड़ा सा टमाटर और ये है धनिया, धनिया पत्ती बारीक कटी हुई। और ये मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये है मसाले जिसमें है हल्दी, जीरा पाउडर, ये है नमक, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा चाट मसाला। घी को मैंने गरम किया है और इसमें डाल दिया है जीरा। baigankabharta मैं घी में बनाती हूँ। जीरा तड़कने के बाद मैंने डाल दिया है प्याज और हरी मिर्ची और इसको फ्राई कर लेंगे। अब मैं डाल दे रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और जब ये थोड़ा फ्राई हो जाए फिर डाल देंगे टमाटर। टमाटर थोड़ा सा नरम हो जाए उसके बाद हम सारे मसाले एक साथ ऐड कर देंगे और कर लेंगे इसको थोड़ा सा फ्राई। ये देखिए मसाला मेरा फ्राई हो चुका है और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ बैगन और बैगन को कर देंगे फ्राई और एक मैशर लेके इसको अच्छे से मैश कर देंगे। ये देखिए मैशर से मैं इसे मैश कर दे रही हूँ अच्छे से। और ये बहुत ही सॉफ्ट बैगन है, ये बहुत ही बहुत ही सॉफ्ट baigankabharta बना है। ये देखिए baigankabharta रेडी हो चुका है हमारा। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ हरा धनिया और इसको कर लेंगे थोड़ा मिक्स। तो आइए अब इसे करते हैं सर्व। आप लोग भी बना के प्लीज़ ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा बना था। ये हमने सर्व कर लिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा और डाल देंगे धनिया पत्ता गार्निशिंग के लिए। बैगन का चोखा लिट्टी के साथ खाइए या सत्तू पराठे के साथ, बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe. Thank you.